इस पीच आज का सबसे बड़ा इंटिव्यू का एक अंश आप को सुनाते हैं लोग सभाचुनाव के तीसरे चरण से ठीक पहले ग्रह मंत्री अमिट शा ने देश की सबसे बड़े न्यूस नेटवर्क याने की नेटवर्क 18 को एक exclusive interview दिया है नेटवर्क 18 ग्रूप के एडिटर इंचीफ राहूल जोशी से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि पिछले 10 साल देश के लिए स्वर्निम काल रहे हैं एकॉनमी को मोधी सरकार ने नई उचाईयां दी हैं उन्होंने कहा आतंकवाद और नकसलवाद पर काबू पाने की भी बड़ी उपलब्धी इसी सरकार ने हासिल की है कौन से ऐसे मुद्धे हैं जिनको लेकर भारती जनता पार्टी आज तीसरी बार लोगों के बीच जा रही है किन उपलब्धियों को आप संख्य पर बताएं कि किन उपलब्धियों को लेकर आप जनता के बीच उतर रहे हैं देखे सबसे पहले इस देश में से आतंकवाद और नकसलवाद यह दो ऐसी समस्या हैं थी जो कई दसकों से देश के लोक्तंत्र के लिए और देश के डेवलप्मेंट के लिए नासुरू बनी हुई थी नरेंद्र मोदी जी ने दस साल के इंदर लगबग लगबग आतंकवाद से सत्प्रतिसत निजाज पाई है और नकसलवाद से आप कह सकते हैं 95 प्रतिसत तक इसको समाप्त कर दिया है आज बिहार जारखन मद्यपदेश ओरिशा तेलंगाना आंद्रपदेश महराष्ट इस साथ राज्यों में से नकसलवाद पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है 36 गड़ के चार जिलों में बचा है वहाँ पर भी अब भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनी है और वीगत तीन महिनों के अंदर ही लगबख सो नकसलवादी मारे गए मुझे पुरा विश्वास है मोदी जी के तीसरी बार प्रदानमंत्री बनने के बाद एका दो साल में ही देश नकसलवाद से मुक्ति पालेगा दूसरा बड़ा इस्चू है देश की इकोनोमी सब दुरूष्टी से चर्मराई हुई थी पॉलिसी बनती ही नहीं थी उत्पादन की गतिविद्या बड़ी मंद पड़ गई थी निर्याद वंदे मो घिर रहा था देश की सारी सर्वजनिक बैंके को बैंको की बैलेंसिट भी न बन पाए अगर सच्ची बनाने जाए इस प्रकार की स्थिति थी महगाई आस्मान को चूर रही थी और कुल मिला कर बजेट के 16 के 16 पेरामिरिटर्स नेगेटिव दिखाई पर दे थे दसी साल में मोदी जी ने ये परिदुष्य को पूर्ण तयाब बड़ा है सेर बजार अज आस्मान को चूरा है एफाई आई के सेलिंग के बाद भी भारतिय मिच्चूल फंडों ने बाजार को ताकत दी है पी एलाई स्कीम के कारण और एक मजबूत इको सिस्ट्रिम के कारण भारत फैवरेट डेस्टिनेशन मैनुफेक्चर के लिए पूरी दुनिया में बना है हिरे हमारे बच्चे श्टार्ट अप हरोज रजिस्ट्रर कर रहे हैं हमारी कंपनिया हरुत पेरर्ण रजिस्ट्रर के भडा की अवसर पैदा हुई हैं सभी की सभी बैंकों की बैलेंस इट अज बहुत अच्छी बन चुकी हैं इंडस्ट्रियल ग्रोथ के जितने भी पेरामिटर्स हैं वो 25 साल के टॉप मोस्ट मार्किंग पर हैं एक्सपोर्ट रेकोर्ड तोड़कर आगे ही बढ़ता जा रहा है इसी प्रकार से फीचर में जो कुछ खेत्र आने वाले 25 सालों तक दुनिया भर की इकोनोमी को ड्राइव करने वाले हैं वो सभी खेत्रों में भारत आज पायोनियर बन चुका है जैसे ग्रीन हाइड्रोजन मैनिफेक्टरिंग ठोड़े लेट है मगर सेमी कंड़क्टर इलेक्ट्रिकल मोटर वेहिकल बैटरी का उत्पादन अंतरीक्स का क्षेत्र लेट होने के बावजूर मैं फिर से कहना चाहूंगा डिफेंस भी इस प्रकार के कई क्षेत्रों के अंदर जो आने वाले 25 साल तक दुनिया की एकोनोमी की दिशा और दसाताई करने वाले हैं वहां आज भारत एक मज पुरक्सित भी हुआ है देश ग्यारवे नंबर का अर्थतंत्र था पांचों नंबर का अर्थतंत्र बना है गाउं हो या सहर जंगल हो या रिगिस्तान सागर किनारा हो या सहर हो हर जगे इंफ्रेस्ट्रेक्ट्टर के डेवलप्मेंट के काम हो रहे हैं आज 10 लाग करोड का इंफ्रेस्ट्रेक्ट्टर का खर्चा भारत के बजेट में आम बात बन चुका है जी एस्टी कलेक्शन और डाइरेक्ट टेक्स कलेक्शन अपने सारे रेकॉर्ड स्वयम ही तोड़ते जा रहे हैं देश के अंदर सिमाओं को चौक चौबन करने का काम भी नरेंद्र मोध की जो जिम्मेदारी है नरेंद्र मोधी जी को इसमें बहुत अच्छे तरीके से सफलता मिली है अच्पूरे 130 करोड लोग हम वीश्व में सर्वप्रथम बन सकते हैं यह आत्म विश्वास के साथ आगे बढ़ रहे हैं हायर एज्यूकेशन हो नई एकोनोमी पॉलिसी हो या या देश के क्रिमिनल लौ के अंदर आमुल्चूर परिवर्तन करना हो हर क्षेत्र के अंदर यह दस साल स्वर्णेम अक्सरों से लिखे जाने वाले दस साल जनता भी यह फिल कर रही है कि कोरोना जैसी महामारी को इतने अच्छे तरीके से लड़ा जा सका वो केवल और केव नरेंद्रमोदी जी का नित्रुतुर आए अच्छार सो पार का आप कानारा है तो क्या गाड़ी पट्री पे है आप परिनाम के दिन देख लेना शाड़े बारा बज़े के पहले एंडिये चार सो पार कर जाएगी या तो राहूल गांदी ने सपस्ट करना चाहिए जितते हैं तो नए कपड़े पहन कर सपत ले लेते हैं हारते हैं तो एम पर ठीकरा फोड़ते है वन नेशन वन इलेक्शन हमारा संकल पत्र का मुद्दा है उसको जमिन पर उताने का पू और लेक्शन है तो एम जदा हैं